हलो फ्रेंड्स मैं हूं इतलेईस कुमार और आपका स्वागत करता हूं दित फार्मेसी के यूटूब चैनल वे तो कैसे हैं आप लोग आसा करता हूं अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे आज के इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको फार्मा सुटिक्स का जो पहला चप्टर है आप था हिस्ट्री अफ फार्मेसी प्रोफेशन एंड फार्मा कोपिया को स्टार्ट करने वाला हूं जिसमें की दो टॉपिक पढ़ाऊंगा आज हिस्ट्री वाला पार्ट दूसरा है फार्मेसी एजग करियर और यह दोनों टॉपिक इन्पोर्टेंट हो जाता है आपके फर्स्ट एर के एक्जामिनेशन के लिए इस तरीके से आ जाता है कि इंडिया में फार्मेसी एजगेशन का क्या कुछ इधियास रहा है वो लिखिए या फिर हिस्ट्री लिखिए और या फिर फार्मेसी एजग करियर में क्या क्या ओपर्चुनिटी है क्योंकि आप फार्मिसी पढ़ाई कर रहे हैं तो आपको करियर्स के बारे में थोड़ा अच्छा नॉलेज होना चाहिए और कई बार mcq format में यह हिस्ट्री वाले पार्ट से question आता है और चुकि अब आपको exit exam देना confirmation है तो मैं history में उन सारे parts को जरूर कवर करूँगा जो कि mcq के लिए important है और कई बार अलग-अलग फार्मासिस्ट के exam में पूछे जा चुके हैं है जो कि देखिए history अगर पढ़ाने लग जाए तो काफी एक गंटे तक लगातार आपको history में पढ़ाता रहूंगा और अलग-अलग किताबों में जितना दिया हुआ है लेकिन उन सारे points को मैं यहां पर touch नहीं करूँगा मैं उनको touch करूँगा जहां से लगातार एक्जाम में पूछे जाते हैं और यदि डीटेल में पढ़ना इद बुक को आप reference के तौर पर पढ़ सकते हैं या फिर आपको हमारे paid classes में डीटेल में पढ़ाया हुआ है चलिए स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि यदि आप फर्स्ट एर में अभी इसी प्रकार चे पूरे syllabus को cover करना चाते हैं और अपने exit exam के tension को खतम करना चाते हैं तो अभी आप उधित pharmacy के आपको download करिए और आप हमारे साथ अपने तयारी को continue करिए फर्स्ट एर और सकेंड यर में ही इतना पढ़ा देंगी कि आपको exit exam के बारे म फर्स्ट एर में भी और सकेंड यर में भी ओके चलिए पहला topic आप करेगा history of the profession of pharmacy pharmacy profession का क्या कुछ इतिहास रहा है मेरा पढ़ाने का तरीका कुछ इस प्रकार से कि यदि आपको यह topic से question आ जाए तो किस प्रकार से answer आप लिखेंगे तो सबसे पहले तो आप थोड़ा सा word pharmacy क taken किया गया है किस word से लिया गया है तो Greek word फार्मा कॉन से लिया गया है क्या Greek word फार्मा कॉन से लिया गया है जिसका मतलब होता है drugs जिसका मतलब क्या होता है drugs जिसका मतलब क्या होता है drugs तो pharmacy जो है एक Greek word फार्मा कॉन से लिया गया है जिसका मतलब क्या होता है drugs ठीक है फिर कह तो काफी फार्मेसी में कई प्रकार के अब तो इतना हो रहा है धीरे-धीरे-धीरे का फिल्ड बहुत अच्छे से डेबलप होते जा रहा है तो अलग-अलग प्रकार की करियर अपर्चुनिटी यहां पर खुलते जारी है यहाँ पर मेली है knowledgeable person होना चाहिए, skilled होना चाहिए, उसके बाद उसको नौकरी की कोई दिक्कत नहीं होगी, यह यकीन मानिए है ना, यह चीजें है, फिर कहते है father of pharmacy और father of Indian pharmacy पर बड़ा पूछा जाता है, मैंने highlight किया है, father of pharmacy किसको कहा जाता है, William Proctor Jr. को किसको, William Proctor Jr. को जो की एक American pharmacist थे, इसलिए इसको father of American pharmacist भी बोल देगा, American pharmacy, तो William Proctor Jr. ही होगा, तो मतलब इसको कहा सकते हैं कि पूरे विस्व का जो pharmacy जगत का जनक है, यानि कि father of world pharmacy भी बोल दिया जाए, तो William Proctor Jr. होगा, लेकिन जब हमारे भारत की बात आए, तो भारत में किसका राच चलता है, महाकाल का, किसका महाकाल का, तो यानि महादेव लाल स्रॉफ, कौन? महादेव लाल स्रॉफ, तो father of Indian pharmacy याद रखिएगा, महादेव लाल स्रॉफ, इंडिया में जो pharmacy education है, Indian pharmacy education के जो जनक है, वो कौन है, महादेव लाल स्रॉफ, जिसको लोग professor M.L. स्रॉफ भी कहते हैं, है न देखिए, यह हैं, आपके photo में दिखा देता हूँ, William Proctor Jr. है, जो की recognized as the father of American pharmacy, American pharmacy के father भी कहते हैं, और world pharmacy के भी father है, यह हमारे professor है, father of pharmacy education in India, जो की professor महादेव लाल स्रॉफ है, जिन्हों ने introduce किया था bachelor और master course in India, in pharmaceutical in India, मतलब इंडिया में master's और bachelor course को start करने वाले यही हैं, है न Indian general pharmacy, general of pharmacy को edit किया था, first vice president of PCI, pharmacy council of India के first vice president यह रह चुके हैं, यह कुछ चीज़ें आपको इनके बारे में जानना चाहिए, अलग-अलग प्रकार के exam में, जहां पर exit exam के लिए काफे important रहेगा, यह तोन पॉइंट, फिर कहते हैं कि अब ancient time पे जो आपका अभी जो pharmacist काम करता इस काम को physician ही perform करता था, तो वह बोल रहा है, physician कौन है, जो doctor है न, physician, in ancient period, प्राची निकाल में, it was believed that a physician performed the pharmaceutical work, दवा से related, जो भी काम है, दवा का formulation related, तो वो सारी काम physician ही करते थे, prepare the prescription, prescription वो prepare करते थे, दवा किस की चीज़ की ज़रूत है, and supervise the prepare for prescription, और उसी prescription के according दवा वगरा बनाते थे, और उसको patient को treat करते थे, ऐसा कुछ था, लेकिन अब ऐसा नहीं है न, अब एक अलग profession दे दिया गया है, है न, फिर क्यारा, लंडन फार्माकोपिया became available in India, 1824, 1824, इस्वी में इंडिया में लंडन फार्माकोपिया आया, अब ये फार्माकोपिया क्या है, तो फ इंडिया की अंदर जितनी भी drugs हैं, जितनी भी drugs marketed हो रहे हैं, बिक रही है, सारे drugs का हर एक information किसमें डाला हुआ इंडिया फार्माकोपिया में, तो पहले तो इंडिया फार्माकोपिया था नहीं, तो इंडिया में जो चला किसके according, लंडन फार्माकोपिया के according, तो इससे situation यह हो गया कि जब लंडन फार्माकोपिया कि एक्वाइय में दवाएं बिकेंगी इंडिया में जो भी दवाएं होंगी वह लेंड़न वाली दवाएं आएंगी तो हम लोग पर एक प्रेसर क्रीट्वा कि अब लोगों को दवाएं कहां से मंगवाना पड़ेगा बृते यानि इंडिया में इंडिया इन 1842 इन गोवा में पूर्तकीज के द्वारा यह खेगाते हैं 1845 में फार्मेसी एजूकेशन को को स्टार्ट किया ग्या था और इन 1860 इनTuब्लिस में पहला इंडिया फार्मकोपिया प्रितिक लेकिन अब इनडिया में इंडिया फार्मकोपिया आया लेकिन यह भी ब्रितिक एक को दिन चल रहा था तो पूरे तरीके से इंडियन नहीं था यह ठीक है इसमें सारी चीजें ब्रिटिस के एकॉर्डिंग ही थी तो पहली बार 1868 में आया लेकिन याद रखेगा अगर बोल देगा इंडियन फार्माकोपिया का पहला एडिशन कब आया था तो 1905 है ना अगर ब्रिटिस मोनार्की क एकॉर्डिंग पुछेगा तब 1860 ठीक है फिर 1939 में फर्स्ट इसूज ऑफ इंडियन जर्ल लॉफ फार्मिसी वाज पब्लिश्ट यानि कि पहला इंडियन जर्ल लॉफ फार्मिसी पब्लिश्ट कब हुआ था 1949 में और 1941 में एक पोस्ट फॉर हॉस्पिटल फार्मासिस्ट पर ऑनाउंच्ट एट के एम था मॉफटल मुंबाई जयानी कि पहला फार्मसिस्ट का पोस्ट यानि को था पर बनाया गया था के इएम होस्पिटल मुंबाई में जिसी 1941 में थेख है और फार्मिसी एक्ट इबलिश वा गकब 1948 में तो बहुत वह वह कहीं भी रजिस्ट्रे सब कुछ याद रखेगा इतना कुछ मैंने हिस्ट्री बताया काफी है इतने लिग दीजेगा तो माक्स मिल जाएंगे और भी पढ़ना है तो आप प्रकार से लिख सकते हैं मैं दिखा देता हूं कहने की बात कहें तो फार्मेसी फिल्ड में स्कूप की कमी नहीं है यूज सकोप है आप यह वाले समय में बहुत ज्यादा ने वाला है कि फार्मेसी कॉलेजों की संख्याएं काफी बढ़ रही है और फार्मासिस्ट का जो उपियोग है यानि की जरूरत है वो भी बढ़ रहा है तो इस वज़ेंसे की जरूरत होती है तीचर में एक time to get exposure to pharmaceutical industry and practical setting to keep the ऍशेल अपडेटेट हैं ताकि वो भी है ना दूसरा है कम्यूनिटी फार्मिंटी के तोर पर काम कर सकते हैं कम्यूनिटी फार्मिंटी का मतलब हुआ कि अपना मेडिकल स्टोर वगारा डाल करके या फिर कम्यूनिटी फार्मासिस्ट बन सकते हैं, hospital बगरा में फार्मासिस्ट के तौर पर कांद कर सकते हैं, है ना, और यह फार्मासिस्ट क्या होता है, तो फार्मासिस्ट act as a mediator in between patient and doctor. पेसेंट और डॉक्टर के बीच के mediator का काम कौन करता है, फार्मासिस्ट करता है, तो यह बोला, therefor he can also providing counselling to the patient मतलब है कि दवाओं को खुद से उप्योग कैसे करें कौन सा दवा कब खाना है नहीं खाना भूगे पेट कौन सा खाना है यह सारी चीजें बता सकता है है ना यह हाई प्रफाइल जाब लगर आता है जैसे बन सकते हैं यह सब अगर भी फार्मा करने के बाद यह अपर्चुनिटीज खुल जाती है तो कहरा है फार्मासिस्ट कैन वर्क इन दर्ग कंट्रोल डिपार्टमेंट इन वेरियस सेक्शन ड्रग कंट्रोल डिपार्टमेंट है उसके वेरियस सेक्शन में जैसे की CDSCO है जैसे की Central Drug Standard Control Organization इसका फुल फर्म होता है इस दे इंडिया में जो ड्रग को कंट्रोल करने का और्गनाजेशन है वो क्या है CDSCO यानि की Central Drug Standard Control Organization जिसके तयात आप काम कर सकते हैं कहरा कि कोई ड्रग्स बनने से लेकर के सप्लाइ होने तक कि उसके क्वालिटी को स्टेंडर करने के लिए यह कमांड करता है फिर करा है कि ड्रग इंस्पेक्टर ड्रग कंट्रोलर एटीसी आर देर तो गीव मैनुफेक्ट्रिंग अप्रोबल इसी कंतर अलग अलग प्रकार के पोस तो वर्क इंड्रग्स टेस्टिंग लेडरी विद अधा है डीपार्टमेंट के साथ लेवरेटरी वगरा में भी काम कर सकता है फिर बात करें चौथा पॉइंट में आप क्लीनिकल रिशर्च लिग सकते हैं क्लीनिकल रिशर्च वग्राइशन सी आरॉस इन इंडिया गॉलिटी को स्थार्म करते हैं आजए का मतलब हुआ की ड्रॉटी को अस्य कैसा है नहीं है उसको क्लेटी करने का का में का की करता है इसमें की काम कर सकते हैं फिर आजए कया तौर पर भी क्रेंश गया बी प्रोवाइड़ी वाइड आपको का सकते हैं उसकी डिये सकते हैं फिर मेडिकल ट्रांस्क्रिप्चन के तौर पर काम कर सकते हैं इतनी भी वी फार्म ग्रेजुएट होते हैं वह सब्सक्राइब कर सकता है ना फिर कहते हैं कि नेक्स्ट है आपका सेल्स मार्केटिंग में का सकते हैं इस फार्मासिस्ट के पास अच्छा सब्सक्राइब कर सकता है इसको भी प्रिफर देता है यह कुछ आपके करियर ऑप्संस थे जिसको की आप इसमें लिख सकते हैं और अगला क्लास हमारा रहेगा फार्माकोपिया का ठीक है उससे पहले मैं आपको बता दूँ जो आपको हमारा डी फार्मा फर्स्ट का एक कोर्स यदि जॉइन करने का आप हमारे इसी तरीके से यदि पूरा सिलेबस पढ़ना है तो आप जॉइन कर सकते हैं इसमें आपको क्या-क्या मिलेंगे पहले बता साथी साथ एक्जीट एक्जाम की तयारी यहीं से शुरू करवा देंगे ताकि आप जैसे सकेंड यर पास करें तो आप उन अटेम्ट में सिंगल एक्जीट एक्जीट एक्जाम को निकाल लें अभी से पढ़ेंगे तब इबुक पीडियाफ नोट प्रवाइड कर आ जाएगा चेप्टर वाइज एक्सरसाइज प्रवाइड कर जाएगा चेप्टर वाइज टेस्ट प्रवाइड कर जाएगा लाइव चैट बाइलिंग्वली पांचो सब्जेट का यह सारी चीज़ें अवेलेबल हैं और यदि किताब में से 90% कुशन एक्जाम में आते हैं आएंगे यह हम लोगोंने अपने अनुभव के आधार पर इसमें सारी चीज़ों को एड किया है यदि आप इंट्रेस्टेड हैं तो प्ले स्टोर पे जाएए देनोदेद फार्मिसी आपको सर्च कीजिए आपको इंस्टॉल क किजिए इंस्टॉल करने के बाद नाम इमेल डाल के लोग इन कर लीजेगा लोग इन करने के बाद स्टोर वाले सेक्शन में आएंगे और आपको यदि किसी प्रकार का कोई दिक्कत है पिर किसी प्रकार की जानकारी चाहिए तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं सुबह करके सामके 6 वज़े तक हमारी टेकनिकल टीम आपको कंप्लीटली हेल्प करने की कोसिस करेगी ठीक है आई होब कि आपको यह लेक्चर अच्छा लगा होगा और आप नेक्स लेक्चर का वेट कर रहे होंगे तो एक प्यारा सा कमेंट कर दिजेगा और लगातार हम लोगों क